जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिन्दी साहित्य के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। यहाँ पर वन लाइनर क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक सबसे पहले पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करना है। तो आज का अपना यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन कर देख लेते हैं क्या है आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन। गेहूं और गुलाब के रचनाकार कौन है? इसका आंसर आपके लिए अगर आपसे बनता है आंसर तो आप कमेंट में जल्दी जल्दी से बताते जाएंगे। तो गेहूँ और गुलाब के जो रचनाकार हैं उनका नाम बताना है, तो रामवृक्ष बेनीपुरी में आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। रामवृक्ष बेनीपुरी आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, अतीत के चलचित्र के अतीत के चलचित्र रेखा चित्र संग्रह के रचयिता कौन है? तो ये रेखा चित्र संग्रह है और इसके जो रचयिता हैं वह कौन है, ये आपके लिए बताना है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है यहाँ पर महादेवी वर्मा राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा गया है कि बोलती प्रतिमा किसका रेखा चित्र है? तो बोलती प्रतिमा ये जो रेखा चित्र है और किसका, श्री राम शर्मा आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, श्री राम शर्मा। अगला क्वेश्चन है, मेरा परिवार पथ के साथी स्मृति की रेखाएं किसकी रचनाएं हैं? ये सभी रचनाएं आपके लिए बताना है। मेरा परिवार, पथ के साथी, स्मृति की रेखाएं, ये जो तीन रचनाएं जो दी गई हैं आपके लिए, ये किसकी रचनाएं हैं? तो आपका राइट आंसर है महादेवी वर्मा आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, सिंहावलोकन आत्मकथा किसकी है? देखिए ये आत्मकथा है और इससे ये आत्मकथा किसकी है ये आपके लिए बताना है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? आपका राइट आंसर है यहाँ पर यशपाल। यशपाल आपका यहाँ पर सही आंसर है, बहुत बढ़िया राइट आंसर है। गालिब छूटी शराब आत्मकथा किसकी है? गालिब छूटी शराब आत्मकथा है, तो ये जो आत्मकथा है किसकी है? तो क्वेश्चन आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। क्या है राइट आंसर? आपका राइट आंसर रविंद्र आप कालिया राइट आंसर है। झूठन आत्म के आत्मकथा के लेखक कौन है ये आपके लिए बताना है। तो आपका यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर बताइए जल्दी से, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये पूछा गया है और इसका जो सही आंसर है आपका वह है आपका यहाँ पर राइट आंसर ओम प्रकाश वाल्मीकि। ओम प्रकाश है वाल्मीकि आपका यहाँ पर राइट आंसर है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन क्या है, तो ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, दस्तक जिंदगी की मूल जिंदगी का आत्मकथा है, किसकी आत्मकथा है ये आपके लिए बताना है। दस्तक जिंदगी की मूल जिंदगी का, तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है आपका यहाँ पर प्रतिभा अग्रवाल। प्रतिभा अग्रवाल आपका यहाँ पर राइट आंसर है। कस्तूरी मंडल वसे किसकी आत्मकथा है? तो कस्तूरी मन कुंडल सॉरी कस्तूरी कुंडल वसे ये जो आत्मकथा है किसकी आत्मकथा है ये आपके लिए बताना है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है ये जो आत्मकथा है किसकी है वह है मैत्रेय पुष्पा की। अगला क्वेश्चन है, लगता नहीं है दिल मेरा आत्मकथा है। लगता नहीं है दिल मेरा ये आत्मकथा है, किसकी आत्मकथा है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा कृष्णा अग्निहोत्री। कृष्णा अग्निहोत्री की जो है ये आत्मकथा है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, हासदे आत्मकथा की लेखिका कौन है? देखिए इसकी लेखिका आपके लिए यहाँ पर बताना है, तो इसकी जो लेखिका है वह कौन है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है यहाँ पर रमणिका गुप्ता। रमणिका गुप्ता आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, जो कहा नहीं गया आत्मकथा की लेखिका कौन है? इसकी भी लेखिका आपके लिए यहाँ पर बताना है कौन है इसकी लेखिका। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है जो कहा नहीं गया आत्मकथा की जो लेखिका है वह कौन है? कुसुम अंसल। कुसुम अंसल आपका यहाँ पर सही आंसर है। बूंद बावड़ी किसकी आत्मकथा है बताइए? बूंद बावड़ी ये आत्मकथा है, किसकी आत्मकथा है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर क्या है? तो आपका राइट आंसर है पद्मा सचदेवा। पद्मा सचदेवा आपका यहाँ पर राइट आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, देखिए तिरस्कृत आत्मकथा के लेखक कौन है? तो इसके लेखक आपके लिए यहाँ पर बताना है, तिरस्कृत आत्मकथा के लेखक कौन है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर जो है क्या है? सूरजभान चौहान। सूरजभान चौहान आपका यहाँ पर राइट आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, जिंदगी मुस्काई संस्मरण है, किसका संस्मरण है ये आपके लिए बताना है। संस्मरण है ये आपके लिए याद रखना है। और ये जो संस्मरण है किसका संस्मरण है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर। प्रभाकर जी का ये संस्मरण है, तो याद रखिए बिल्कुल। अगला क्वेश्चन क्या है, अतीत के गर्त से संस्मरण है, ये भी आपका यहाँ पर संस्मरण है। तो इसके जो लेखक हैं या ये जो किसका संस्मरण है ये आपके लिए बताना है। तो भगवती चरण वर्मा आपका यहाँ पर राइट आंसर है, भगवती चरण वर्मा आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सर्जन के सेतु संस्मरण किसका है? सर्जन के सेतु ये संस्मरण किसका है ये बताना है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है विष्णु प्रभाकर। विष्णु प्रभाकर आपका यहाँ पर राइट आंसर है, बिल्कुल सही, विष्णु प्रभाकर राइट आंसर है। जिनकी याद हमेशा रहेगी किसका संस्मरण है? जिनकी याद हमेशा रहेगी ये जो संस्मरण है किसका संस्मरण है? तो ये संस्मरण किसका है? अमृत राय। अमृत राय सही आंसर होगा। हम हंस मत संस्मरण किसका है? हम हंस मत संस्मरण किसका है? तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर है वह है आपका यहाँ पर राइट आंसर कृष्णा सोबती। कृष्णा सोबती आपका यहाँ पर सही आंसर है, बहुत बढ़िया। लाहौर से लखनऊ तक किसका संस्मरण है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। लाहौर से लखनऊ तक ये जो है संस्मरण है किसका संस्मरण है? तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह आपका राइट आंसर प्रकाशवती पाल। प्रकाशवती पाल आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, सेवग्राम सेवाग्राम की डायरी किसकी रचना है? ये रचना किसकी है ये आपके लिए बताना है।
तो आपका यहाँ पर राइट आंसर क्या है? तो आपका राइट आंसर है श्री राम शर्मा। श्री राम शर्मा आपका यहाँ पर राइट आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, याद हो कि ना याद हो रचनाकार हैं, तो इसके रचनाकार आपके लिए बताना है, याद हो कि ना याद हो, तो इसके जो रचनाकार हैं वह कौन है? तो काशीनाथ सिंह। काशीनाथ सिंह आपका यहाँ पर सही आंसर है। मृत्युंजय रविंद्र संस्मरण है, तो मृत्युंजय रविंद्र संस्मरण है, किसका संस्मरण है ये आपके लिए बताना है। तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है आपका यहाँ पर राइट आंसर आपका हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका सही आंसर है। लौट आओ धार की रचनाकार कौन है? लौट आओ धार, ये आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। लौट आओ धार की रचनाकार कौन है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है दूधनाथ है। दूधनाथ है आपका यहाँ पर राइट आंसर है, बिल्कुल सही। दूधनाथ है जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। गीत गोविंद की टीका किसकी रचना है? ये रचना आपका महत्वपूर्ण, ये रचना पूछी गई है आपसे कि गीत गोविंद का टीका ये जो रचना है किसकी है? तो आपका सही आंसर है यहाँ पर मीराबाई की। मीराबाई आपका यहाँ पर सही आंसर है। दान लीला के रचनाकार कौन है? तो दान लीला के रचनाकार जो हैं वह कौन है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है, क्या है राइट आंसर? रसखान। रसखान आपका यहाँ पर सही आंसर है। कवित्त रत्नाकर के रचनाकार कौन है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? कवित्त रत्नाकर के रचनाकार पूछा है आपसे, तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर यहाँ पर क्या है राइट आंसर? सेनापति। सेनापति आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, सुदामा चरित्र के रचनाकार कौन है? बताइए। सुदामा चरित्र के रचनाकार आपको यहाँ पर बताना है, तो आपका जो सही आंसर है यहाँ पर वह है आपका यहाँ पर राइट आंसर नरोत्तम दास। नरोत्तम दास की ये जो है रचना है, इसके रचनाकार हैं सुदामा चरित्र के। अगला क्वेश्चन है, केलीमाल के रचना ये किसकी रचना है ये आपके लिए बताना है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? स्वामी हरिदास आपका राइट आंसर है। युगल शतक, युगल शतक किसकी रचना है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। युगल शतक ये जो रचना है ये किसकी रचना है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, क्या होगा राइट आंसर? श्री भट्टे। श्री भट्टे आपका यहाँ पर सही आंसर है। श्री भट्ट जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर है श्री भट्ट, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, ध्यान मंजरी के रचयिता कौन है? तो ध्यान मंजरी के रचयिता आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर है वह क्या है? तो आपका सही आंसर है यहाँ पर अग्रदास। अग्रदास आपका यहाँ पर सही आंसर है। अग्रदास जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो देखिए यहाँ पर है आपका राम रक्षा स्रोत किसकी रचना है? ये रचना बहुत ही महत्वपूर्ण पूछी गई है आपसे। यहाँ पर क्या होगा इसका राइट आंसर? राम रक्षा स्रोत ये रचना किसकी है? तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है आपका यहाँ पर राइट आंसर रामानंद। रामानंद आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, छियालीस वार्ता छिताई सॉरी छिताई वार्ता है यहाँ पर, छिताई वार्ता किसकी रचना है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर जो होगा, छिताई वार्ता किसकी रचना है? तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर है भाई क्या है? तो आपका सही आंसर है यहाँ पर नारायण दास। नारायण दास आपका सही आंसर। रूप मंजरी, रूप मंजरी किसकी रचना है? तो ये आपके लिए बताना है, रूप मंजरी किसकी रचना है? तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर होगा वह है आपका यहाँ पर राइट आंसर है नंददास। नंददास आपका सही आंसर है। कृष्ण गीतावली के रचनाकार कौन है? तो कृष्ण गीतावली ये आपके जो है बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। कृष्ण गीतावली ये जो किसकी रचनाकार है, इसकी रचनाकार आपसे पूछा है, तो तुलसीदास जी आपका सही आंसर होगा। भक्तमाल किसकी रचना है? भक्तमाल बताना है, भक्तमाल किसकी रचना है? तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर। क्या है राइट आंसर? राइट आंसर है नाभादास। नाभादास आपका यहाँ पर सही आंसर है। नाभादास जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर यहाँ पर होगा। अगला क्वेश्चन है, हनुमान नाटक की रचनाकार कौन है? तो ये आपके लिए बताना है क्या होगा इसका सही आंसर। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं, सॉरी चार विकल्प नहीं दिए गए हैं, तो आपका हृदय राम आपका यहाँ पर सही आंसर है। हृदय राम आपका यहाँ पर राइट आंसर है। हृदय राम इसके जो है रचनाकार हैं। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए। कैसा लगा ये वीडियो? ये अपने वन लाइनर क्वेश्चन है और बहुत ही महत्वपूर्ण ये अपने क्वेश्चन है। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और सभी लोग वीडियो को लाइक किए बिना नहीं जाएंगे तो सभी लोग लाइक कर लें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।